Bengaluru भारत के Karnataka राज्य की राजधानी है। साथ ही यह भारत की Silicon Valley के नाम से भी विख्यात है। दक्षिण भारत में दक्कन के पठार पर स्थित Bengaluru एक महानगरीय और बहुभाषी शहर है। Bengaluru में घूमने के लिए वैसे तो बहुत जगह है, लेकिन यहाँ के बेहतरीन मंदिरों के दर्शन अवश्य करना चाहिए। इन मंदिरों में जाकर लोगों को बेहद शांति और सुकून मिलता है। Bengaluru जो कि एक IT hub माना जाता है, भले ही यहाँ आपको शहरी जीवन की भागदौड़ और हलचल देखने को मिलती है, लेकिन ये शहर सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है। Bengaluru शहर में अगर आप मन की शांति के लिए कोई ऐसी जगह तलाश कर रहे हैं तो हम आपको Bengaluru के कुछ महत्वपूर्ण मंदिरों के बारे में इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए जानते हैं यहाँ के कुछ बेहतरीन मंदिर। सबसे पहले हम चर्चा कर रहे हैं चोक्कानाथ स्वामी मंदिर। दसवीं शताब्दी में निर्मित चोक्कानाथ स्वामी मंदिर Bangalore के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। यह डोमलूर में स्थित है और चोल के शासनकाल के दौरान भगवान विष्णु की भक्ति के रूप में बनवाया गया था। यहाँ आप तमिल में कुछ खूबसूरती से किए गए शिलालेख और स्थानीय नृत्य रूप और अन्य स्थानीय परंपराओं को दर्शाते हुए स्तंभों पर मूर्तियां देख सकते हैं। इसमें शालिग्राम पत्थर से उकेरी गई देवताओं की छवियां भी हैं, जो केवल नेपाल में पाई जाती हैं। दूसरा है इस्कॉन मंदिर। राजाजी नगर में स्थित Bengaluru का यह इस्कॉन मंदिर उन्नीस सौ संतानवे में बनकर तैयार हुआ था। ये मंदिर हिंदू देवी देवताओं राधा और कृष्ण को समर्पित है और इसकी सुंदर वास्तुकला के लिए विशेष रूप से प्रशंसा की जाती है, जो रात के समय में और ज़्यादा बढ़ जाती है। इस मंदिर में बड़ी संख्या में भक्त आते हैं। यकीनन आप भी इस मंदिर की हर एक चीज़ से बेहद प्रभावित हो जाएंगे। अगला है शिवोहम shiv_mandir। इस मंदिर की सबसे विशिष्ट विशेषता सफ़ेद संगमरमर से तराशी गई भगवान शिव की पैंसठ फीट लंबी मूर्ति है। Bengaluru में ये मंदिर उन्नीस सौ पंचानवे में बनकर तैयार हुआ था और इसमें 32 फीट ऊंची गणेश मूर्ति और 25 फीट ऊंचा शिवलिंग भी शामिल है। एयरपोर्ट रोड पर स्थित यह shiv_mandir भारी संख्या में लोगों को आकर्षित करता है। ये मंदिर 24 घंटे खुला रहता है। आप कभी भी इस मंदिर के दर्शन कर सकते हैं।
अगला है वेंकटरमन स्वामी मंदिर। सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में मैसूर के शासक चिक्का देवराजा द्वारा निर्मित इस मंदिर में अद्भुत विजयनगर और द्रविड़ शैली की वास्तुकला है। यह टीपू सुल्तान के समर पैलेस के बगल में बसन गुड़ी में स्थित है। लोग इस मंदिर में इनके प्रमुख देवता भगवान वेंकटेश्वर की पूजा करने के लिए आते हैं और इनकी खूबसूरत पत्थर की नक्काशी की प्रशंसा अवश्य करते हैं। अगला है सोमेश्वर मंदिर। चोल राजवंश द्वारा निर्मित और बाद में विजयनगर साम्राज्य द्वारा पुनर्निर्मित श्री सोमेश्वर मंदिर Bengaluru के सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। यह 1200 वर्ष से अधिक पुराना है और उलसूर पूर्वी Bengaluru में स्थित है। Bengaluru में यह प्रसिद्ध मंदिर राज्य की विरासत और विशेष रूप से स्तंभों पर अपनी अनूठी नक्काशी के कारण एक महत्वपूर्ण वास्तुशिल्प हिस्सा माना जाता है। अगला है श्री शंखमुख मंदिर। इस मंदिर को भगवान शंखमुख के छह मुखों को शानदार रूप से स्थापित किया गया है। इसके ऊपर क्रिस्टल का एक विशाल गुंबद भी है, जो दिन में बेहद चमकता है। साथ ही रात के समय में भी आप एलईडी की मदद से इसकी चमक देख सकते हैं। मंदिर के मुख्य द्वार पर मोर की मूर्तियाँ स्थापित हैं, जिन्हें भगवान सन्मुखा का मुख्य वाहन माना जाता है। इस मंदिर में आप सूरज की किरण अभिषेक के दौरान जाएँ। इस समय इस मंदिर का नज़ारा देखने लायक होता है। अगला है डोड्डा गणेश मंदिर। बैल मंदिर के निकट स्थित डोड्डा गणेश मंदिर Bengaluru में स्थित एक महत्वपूर्ण मंदिर है। इसमें भगवान गणेश की 18 फीट ऊँची विशाल मूर्ति है, जिसे कभी-कभी मक्खन से नहलाया जाता है। इस मंदिर में आप भक्तों की भारी भीड़ हमेशा देख सकते हैं। डोड्डा गणेश मंदिर शहर के मध्य में स्थित है, जहां बिना किसी परेशानी के पहुंचा जा सकता है। तो साथियों, इस वीडियो में हमने आपको Bengaluru में स्थित कुछ मंदिरों की चर्चा की। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही आपके जो भी सुझाव हो हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। जय हिंद।